नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका। तो चलिए आज शुरू करते हैं Himachal Pradesh staff selection commission के कंडक्टर post code 762 की फुल एग्ज़ाम एनालिसिस। इस एग्ज़ाम एनालिसिस में थोड़ा डिले इसलिए होगा क्योंकि हम सभी बच्चों के रिव्यूज़ ले रहे थे और हर बच्चे के रिव्यूज़ के बेसिस पे और पिछले एग्ज़ाम के बेसिस पे और हर क्वेश्चन को एनालाइज करने के बाद हमने ये एनालिसिस तैयार की है। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहला सब्जेक्ट है हमारे पास इंग्लिश। इंग्लिश में इस एग्ज़ाम में कुल 20 क्वेश्चन आए थे जो कि मॉडरेट लेवल के थे और आप 12 से 15 क्वेश्चन इसमें जो अटेम्प्ट कर सकते थे। नेक्स्ट सेक्शन है हमारे पास हिमाचल जीके। हिमाचल जीके के इस एग्ज़ाम में कुल 30 क्वेश्चन पूछे गए थे। 30 क्वेश्चन सारे इजी क्वेश्चन थे, आप 24 से 27 क्वेश्चन जो इसमें अटेम्प्ट कर सकते थे। नेक्स्ट सेक्शन है हमारे पास हिंदी। हिंदी के भी एग्ज़ाम में 20 क्वेश्चन आए थे। 20 क्वेश्चन जो इजी क्वेश्चन थे और आप इसमें से 15 से 18 क्वेश्चन आराम से अटेम्प्ट कर सकते थे। नेक्स्ट सेक्शन है हमारे पास हिस्ट्री। हिस्ट्री के भी एग्जाम में 20 क्वेश्चन आए थे। 20 क्वेश्चन जो इजी क्वेश्चन थे और इजी क्वेश्चन होने की वजह से आप 16 से 19 क्वेश्चन इसमें से अटेम्प्ट कर सकते थे। नेक्स्ट सेक्शन है हमारे पास पॉलिटिकल साइंस। पॉलिटिकल साइंस के 15 क्वेश्चन आए थे, 15 इजी क्वेश्चन थे और 14 से 17 क्वेश्चन आप इसमें अटेम्प्ट कर सकते थे। पॉलिटिकल साइंस के क्वेश्चन थोड़े बेसिक लेवल के इसमें पूछे गए थे। नेक्स्ट सेक्शन है जियोग्राफी। जियोग्राफी के 20 क्वेश्चन में से आप 14 से 18 क्वेश्चन, क्योंकि मॉडरेट लेवल का आया था क्वेश्चन, तो आप 14 से 18 क्वेश्चन इसमें अटेम्प्ट कर सकते थे। नेक्स्ट सेक्शन है हमारे पास साइंस। साइंस के 20 क्वेश्चन आए थे जो इजी टू मॉडरेट लेवल के क्वेश्चन थे और इनमें से आप 16 से 18 क्वेश्चन, क्योंकि कुछ क्वेश्चन थोड़े इजी थे, कुछ थोड़े से मॉडरेट लेवल के थे, फिर भी आप 16 से 18 क्वेश्चन इसमें अटेम्प्ट कर सकते थे। रीजनिंग के 9 क्वेश्चन आए थे, सारे ही क्वेश्चन इजी थे और अगर आप थोड़ी सी आपने तैयारी की है तो आप सारे ही क्वेश्चन इसमें अटेम्प्ट कर सकते थे। नेक्स्ट सेक्शन है हमारे पास करंट अफेयर। करंट अफेयर के कुल 10 क्वेश्चन आए थे, मॉडरेट लेवल के क्वेश्चन थे और आप 6 से 8 क्वेश्चन इसमें अटेम्प्ट कर सकते थे। लास्ट सेक्शन है हमारे पास इकोनॉमिक्स। इकोनॉमिक्स के 6 क्वेश्चन आए थे, सारे ही इजी क्वेश्चन थे और आप इसमें से 3 से 5 क्वेश्चन अटेम्प्ट कर सकते थे। अब बात करते हैं हम ओवरऑल एग्जाम की। ओवरऑल एग्जाम में 170 क्वेश्चन जो इजी लेवल के क्वेश्चन हम इसको कैटेगराइज करेंगे, क्योंकि मैक्सिमम एग्जाम जो था इजी लेवल में आया था, थोड़े से उसमें कुछ मॉडरेट क्वेश्चन थे। अगर आपने 170 में से 120 से 135 के बीच क्वेश्चन अटेम्प्ट किए हैं तो आपकी बहुत अच्छी अटेम्प्ट मानी जाएगी।
चलिए अब देखते हैं इस एग्ज़ाम की expected cut off. Cut off के Analysis शुरू करने से पहले अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें ताकि आप कोई भी वीडियो हमारी मिस ना करें। और Cutoff शुरू करने से पहले आपको एक और चीज़ मैं बताना चाहता हूं कि इस Cutoff के लिए हमने बहुत सारे कैंडिडेट्स का भी review लिया है और इस बार जो एग्ज़ाम जो first time Himachal Pradesh staff selection commission जो HRTC के लिए कंडक्ट कर रहा था, इससे पहला exam Himachal Pradesh road transport corporation ने खुद कंडक्ट करवाया था। और इस बार जो पेपर का लेवल और नंबर ऑफ वैकेंसीज, काफ़ी ज़्यादा वैकेंसीज हैं, हर चीज़ को हमने एनालाइज किया है इस Cutoff को बनाने के लिए। और expected Cut-Off जो एक्चुअल Cutoff से प्लस माइनस टू वेरी कर सकती है, बट ओवरऑल Cutoff यही रहने के चांसेस हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले हमारे पास जनरल कैटेगरी। जनरल कैटेगरी की इस एग्ज़ाम में सबसे ज़्यादा 223 वैकेंसीज हैं और अट्ठावन से तिरसठ मार्क्स जो इसकी Cutoff जाने का अनुमान है, क्योंकि बहुत सारे बच्चों ने काफ़ी हाई मार्क्स भी स्कोर किए हैं, सेवेंटी प्लस भी काफ़ी बच्चों के मार्क्स हैं, पर ओवरऑल जो ज़्यादातर बच्चों के मार्क्स है वो इसी रेंज में वेरी करेंगे। और जो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए 58 से 63 वाले बच्चों को बुलाया जा सकता है। नेक्स्ट कैटेगरी है हमारे पास जनरल EWS। General EWS की इस एग्जाम में टोटल 68 वैकेंसीज हैं। 68 वैकेंसीज के अकॉर्डिंग इस एग्जाम की Cutoff जो है 56 से 60 मार्क्स रहने का अनुमान है। नेक्स्ट कैटेगरी है हमारे पास एससी कैटेगरी। एससी कैटेगरी की भी काफ़ी ज़्यादा वैकेंसीज हैं। 110 वैकेंसीज के बेसिस पे एससी कैटेगरी की जो Cutoff है वो 54 से 58 मार्क्स रह सकती है। नेक्स्ट कैटेगरी है हमारे पास एसटी कैटेगरी। एसटी कैटेगरी की 19 वैकेंसी हैं और 19 वैकेंसी के बेसिस पे बावन से सत्तावन मार्क्स इसकी Cutoff रह सकती है। Cutoff थोड़ी कम इसलिए जाने के चांसेस है क्योंकि एक तो वैकेंसीज ज़्यादा हैं और दूसरा उसी दिन जो है इवनिंग सेशन में क्लर्क का एग्ज़ाम भी था, तो काफ़ी बच्चों ने एग्ज़ाम जो है स्किप भी किया है और बहुत सारे बच्चे जो हैं जिन्होंने एग्ज़ाम अप्लाई कर दिया था क्योंकि जब एडवर्टाइजमेंट के टाइम पे बताया नहीं गया था कि जो लाइसेंस है वो किस डेट तक चाहिए, और बाद में ये देखा गया कि 6 फरवरी के बाद वाले बच्चों को इनएलिजिबल कर दिया गया था, तो उस वजह से Cutoff थोड़ी कम जा सकती है। नेक्स्ट कैटेगरी है हमारे पास ओबीसी कैटेगरी। ओबीसी कैटेगरी की भी काफ़ी अच्छी वैकेंसीज है, हमारे पास पचासी वैकेंसी हैं इसमें कुल ओबीसी की, और 55 से उनसठ मार्क्स जो इसकी Cutoff रह सकती है। अब आते हैं हम general ward of freedom fighter पे। General ward of freedom fighter की 7 वैकेंसीज हैं और सैंतालीस से इक्यावन मार्क्स इसकी Cutoff रह सकती है।
नेक्स्ट वैकेंसी हमारे पास OBC ward for freedom fighter. इसकी
OBC ward of freedom fighter की तीन वैकेंसी हैं और छियालीस से पचास इसकी Cutoff रहने का अनुमान है, क्योंकि इस टाइम पे जो है वार्ड ऑफ फ्रीडम फाइटर के जो Cutoff है हर एग्जाम में काफ़ी कम रहती है। नेक्स्ट है हमारे पास SC ward of freedom fighter. SC ward of freedom fighter की चार वैकेंसी हैं और बयालीस से सैंतालीस मार्क्स इसकी Cutoff रह सकती है। नेक्स्ट है हमारे पास एससी बीपीएल। एससी बीपीएल की इस एग्जाम में इक्कीस वैकेंसी हैं और तैंतालीस से उनचास मार्क्स इसकी Cutoff रह सकती है। नेक्स्ट है हमारे पास S T B P L. S T B P L की इस एग्जाम में सात वैकेंसी हैं और बयालीस से पैंतालीस मार्क्स इसकी Cutoff रह सकती है। लास्ट हमारे पास है O B C B P L. O B C B P L की इस एग्जाम में कुल इक्कीस वैकेंसी हैं और इसकी Cutoff जो काफ़ी कम रहेगी, चौवालीस से अड़तालीस मार्क्स इसकी Cutoff रह सकती थी।
ये थी इस एग्ज़ाम की कंप्लीट एनालिसिस। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक एंड शेयर करें और किसी भी क्वेरी के लिए नीचे आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। और इससे पहले जितने भी एग्जाम हुए हैं सभी के एनालिसिस का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दिया है, आप वो भी चेकआउट कर सकते हैं। और बहुत जल्द हम आपके लिए क्लर्क के एग्जाम की जो Cutoff की एनालिसिस लेके आने वाले हैं, तो आप उस वीडियो को भी चेक करिएगा। धन्यवाद।